बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूअर्स, आज हम कटलेट्स यानी कि aloo tikki का बर्गर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ये हमने कैसे तैयार किया चलिए देख लेते हैं। पहले हम सॉस बना लेते हैं, पुदीना, धनिया, हरी मिर्च और गार्लिक यानी कि लहसुन की। इसके अंदर थोड़ा सा नमक और काला नमक शामिल करेंगे, थोड़ा सा भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा शामिल करेंगे और इसको पीस के रख लेंगे एक साइड पे। ये सॉस बहुत ही मज़े की लगती है इस बर्गर के साथ। अब हमने तीन अदद यहाँ पे आलू ले लिए हैं, जिसको बॉईल करने के बाद ग्रेट कर लिया था और उसके बाद फ्रिज में रख दिया था ताकि इसका सारा ही मॉइस्चर वेपोरेट हो जाए। अगर आप अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो थोड़ी देर के लिए इसको फ्रिज में रख दीजिएगा। वन बाई फोर टी स्पून सुर्ख मिर्च पाउडर शामिल कर देंगे, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च शामिल कर देते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून नमक शामिल किया है और ज़ीरा पाउडर शामिल करेंगे एक टीस्पून और इसी तरह एक टीस्पून शामिल कर देंगे खुश्क धनिया पाउडर, एक टीस्पून ही शामिल कर देंगे चाट मसाला पाउडर। इसके अंदर पहले से ही बहुत से स्पाइसेस मौजूद होते हैं, इसको डालने के बाद मज़ीद स्पाइसेस डालने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। दो से तीन अदद हरी मिर्चें हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें शामिल कर सकते हैं, बारीक बारीक कट करके शामिल कीजिएगा। और साथ ही थोड़े से धनिया के पत्ते हैं जो हमने इसके अंदर शामिल कर दिए हैं। बस इन सारे ही स्पाइसेस को हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि सारे ही स्पाइसेस का फ्लेवर आलूओं के अंदर आ जाए। तो यहाँ पे डो हमारी तैयार हो चुकी है आलूओं की। अब हमने हाथों को ग्रीस करना है। आप ऑयल की मदद से ग्रीस कर लें या अपने हाथों को गीला कर लें पानी की मदद से, और बिल्कुल बारीक बारीक सी पतली पतली इसकी टिक्कियाँ बना लें। ये देखें, बस एक कटलेस हमने बना लिया है, बिल्कुल इसी तरह दूसरा भी बना लेंगे। तो चलिए बस इसी तरह मटीरियल पकड़ते जाएंगे और बिल्कुल सेम प्रोसेस के साथ हम अपनी सारी ही टिक्कियाँ तैयार कर लेंगे। तीन अदद आलूओं से आठ से नौ या नौ से दस टिक्कियाँ तो आपकी आराम से ही बन जाएंगी। ये देखें व्यूअर्स, ये हमारे कटलेट्स तैयार हो चुके हैं। दो अदद अंडे लेंगे, इसको थोड़ा सा बीट कर लेते हैं। बीट करने के बाद एक पिंच के करीब शामिल कर देंगे सुर्ख मिर्च पाउडर और एक चुटकी ही शामिल कर देंगे नमक। इन दोनों ही चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो बस अंडे हमने बीट कर लिए हैं। अब हमने इनको फ्राई करना है। तवा हमने रख दिया है चूल्हे के ऊपर, फ्लेम को मीडियम कर देंगे। तवा गर्म हो चुका है और साथ ऑयल भी गर्म हो चुका है। एक हम कटलेट्स पकड़ेंगे, इसको अंडे के अंदर डिप करेंगे और इसको शामिल कर देंगे ऑयल के अंदर। तो ये देखिए बस इसी तरह हम सारे कटलेट्स को अंडे के अंदर डिप करते जाएंगे और इसको तवे के ऊपर रखते जाएंगे फ्राई होने के लिए। तो वह जैसे ही एक साइड अच्छे तरीके से फ्राई होगी, साइड को चेंज करेंगे और दूसरी साइड को भी गोल्डन कलर आ जाने तक फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट तक हमने इनको फ्राई करना है। ये देखें कितना अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। बस एक से दो दफ़ा इसको उलट पुलट करेंगे और ये सारी ही टिक्कियाँ फ्राई कर लेंगे। तो बस इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी बेहद पसंद आने वाली है। एक मरतबा आपने इस रेसिपी को मेरे कहने पे ज़रूर ट्राई करना है।
बहुत ही मज़े की और बहुत ही जल्दी बन जाने वाली ये रेसिपी है। ब्रेकफास्ट में बनाइए, डिनर या लंच में भी इसको इंजॉय कर सकते हैं। तो सारे ही कटलेट्स यानी कि आलू की टिक्कियाँ हमने तैयार कर ली हैं। बस उसी ऑयल के अंदर और उसी बर्तन के अंदर हम दोबारा से जो हमारा बचा हुआ अंडा है ना वो शामिल करके इसको फ्राई कर लेंगे। इसको दरमियान से कट कर लेते हैं ताकि इसको पलटना आसान हो जाए और दूसरी साइड को भी अच्छे तरीके से फ्राई करने के बाद इस अंडे को भी हम निकाल लेते हैं एक प्लेट के अंदर। एक से दो टेबल स्पून ऑयल के और शामिल कर देते हैं इसी तवे के ऊपर और इसके अंदर शामिल कर देंगे बर्गर। यहाँ पे मैं लॉन्ग शेप के बर्गर ले रही हूँ, आप चाहें तो गोल भी ले सकते हैं। तो चलिए बस इन बर्गर्स को भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं, क्रिस्पी और गोल्डन हो जाने तक इनको रोस्ट कर लेंगे। तो वह जब तक ये रोस्ट होते हैं हम अपनी सॉस तैयार कर लेते हैं। चार टेबल स्पून मायोनीज़ ले लेंगे, दो टेबल स्पून हम ले लेंगे केचप, इन दोनों को मिक्स करके रख लेते हैं। ये सॉस हम अप्लाई करने वाले हैं बर्गर के ऊपर। तो चलिए ये तैयार हो चुकी है, इसको रख देते हैं एक साइड पे और दूसरी जानिब बर्गर भी चेक कर लेते हैं क्या कंडीशन है। तो ये तकरीबन दो मिनट गुजर चुके हैं। लो फ्लेम पे हमने इनको फ्राई करना है ताकि ये अच्छे से गोल्डन भी हो जाए और क्रिस्पी भी हो जाए और जलने ना पाएँ। बस ये हमारे तैयार हो चुके हैं। दूसरी साइड को भी चंद सेकंड्स के लिए हमने फ्राई कर लेना है और इस तरह ये बन बर्गर्स को निकाल लेते हैं बाहर। तो चलिए बस सारी ही चीज़ें हमारी तैयार हो चुकी हैं। ये देखिए सैलड भी हमने काट लिया है जिसमें खीरे हैं, प्याज के रिंग्स हैं और साथ ही टमाटर है। टिक्कियाँ भी तैयार हैं, अंडा भी तैयार है और सॉस भी हमने बना ली है। अब हम इन सारी ही चीज़ों को असेंबल करके मज़ेदार सा और जल्दी से एक बर्गर बना लेते हैं। तो चलिए बस ये जो हमने केचप और मायोनीज़ की सॉस बनाई थी इसको अप्लाई कर देते हैं। उसके बाद इसके ऊपर रख देते हैं कटलेट्स। चलिए इसको रखने के बाद एक और कटलेट्स लेंगे, इसको भी हमने बर्गर के ऊपर रख के अच्छे तरीके से फैला देना है। तो व्यूअर्स रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो यहाँ पे कटलेट्स की हमने लेयर लगा दी है। एक लेयर हम लगा देंगे अंडा की और इसके ऊपर रख देंगे सैलड यानी कि प्याज की रिंग्स हैं, टमाटर के पीसीस हैं और साथ ही खीरे के स्लाइसेस काट रखे हैं, ये इसके ऊपर रख देते हैं। और जो हमने मज़ेदार सी सॉस तैयार की थी पुदीना, धनिया, हरी मिर्च और गार्लिक यानी कि लहसुन की, इसको भी स्प्रेड कर देते हैं। यकीन मानिए बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इससे। अगर आपने ये कभी ट्राई नहीं की तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थोड़े से हमने कैबेज और गाजर काट रखी थी, ये भी शामिल कर देंगे। थोड़ी सी मायोनीज़ लगाएंगे, एक लेयर हम और लगा देंगे अंडे की और थोड़ा सा इसके ऊपर स्लाइसेस रख देंगे सैलड के और इसके ऊपर हम स्प्रेड कर देंगे वही सॉस जो हमने बना के रखी थी। तो चलिए वह दूसरे पीसेस को इसके ऊपर रख के बर्गर की शेप दे देते हैं। तो इस तरह मज़ेदार सा बर्गर तैयार हो चुका है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही हेल्दी किस्म का ये बर्गर है क्योंकि इसके अंदर हमने सब्जियों का भी इस्तेमाल किया है। बहुत ही शौक से और मज़े से खाया जाने वाला बर्गर आपने ज़रूर ट्राई करना है और काइंडली इसको ट्राई करने के बाद फीडबैक देना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह आपको, आपके बच्चों को ये रेसिपी बेहद पसंद आने वाली है। शाम की चाय के साथ भी बना सकते हैं, मेहमान आ जाएँ तो भी उनको बनाकर सर्व कर सकते हैं। तो बस जल्दी से जाइए, मज़ेदार सा aloo tikki वाला बर्गर बनाइए और ख़ूब इंजॉय कीजिए। इसके साथ ही व्यूअर्स इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाजिर होंगी इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।